आज हम हनी सेसमे चिकन बनाएंगे यह बहुत ही आसान स्टार्टर है चिकन का बोनलेस चिकन से बनाया जाता है इसे फ्राइड राइस के साथ नूदल्स के साथ खाया जा सकता है या तो सिर्फ इसी तरह आप रूखा भी खा सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं हमारे स्टाइल से किस तरह बनता है हनी सेसमे चिकन बनाने के लिए हमने यहाँ पर बूनलेस चिकन लिया है इस तरह से इतने इतने पीसिस किये हैं 500 ग्राम है यह हम इसमें एक टी स्पून काली मिर्चे और थोड़ा सा नमक डालेंगे नमक हमने कम रखा है यह लाइट सोय सॉस है जो हम एक टीबल स्पून डालने वाले हैं इसलिए हमने नमक को कम रखा वैसे अगर डाक वाला यूज कर रहे हैं तो इसका आधा यूज करें एक टी स्पून भरकर लसन का पेस्ट अगर अधरक लसन अविलेबल है घर पर तो वह यूज कर दो टी स्पून कॉण फ्ला बस यह इतनी ही चीजे डालनी है हमें इसे मिक्स करना है एक साइट पर 15-20 मिनिट के लिए तब तक हम इसका एक अच्छा सा सॉस तैयार करेंगे यह डिश बनाने में बहुत ही कम समय लगता है फटा फट बन जाती है और आसान भी है सॉस बनाने यह थोड़ी थोड़ी स्वीट होती है ब्राउन शुगर एक टी स्पून ब्राउन शुगर नहीं है तो रेगूलर शुगर डाल सकते है एक टी स्पून विनेगर यानि की सफेद सिरका दो टी स्पून सोय सॉस यहां भी हमने लाइट वाला यूस किया है आप डाक वाला कर तो कम करें वरना कलर डाक हो जाएगा दो टी स्पून के आसपास टोमेटो केचप भी मिलाएंगे बस यह रेडी हो गया है एक साइट पर रखेंगे हमने आधा कप पानी लिया है जिसमें एक ती स्पून भरकर हम कॉन फ्लार मिला देंगे इसे मिक्स करेंगे एक सलरी ताकि हमारे बहुत सारे विवर्स जो वेट कॉंशिस है वह भी आसानी से बना कर इसे खा सकें तो आपको हमारी यह आइडिया कैसी लगी हमें जरूर कमेंट करके बताईएगा और हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर पहली बार आए है तो स प्लेम को हमने हाइ रखा है हाइ फ्लेम पर चलाते वे दो से तीन मिनिट पकाना है श्लेम हाइ करके अच्छी करा से पकाने के बार शीकल को घलाएंगे वैसे यह बुनलिस चिकन के पीसे अब्रेस्ट जो जल्दी गल जाते हैं ज्यादा नहीं पका देंगे कि ओश हो जाये पानी हमने एड नहीं किया है क्यूंकि चिकन के भी काफी juices हुए हैं, तो लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनिट पकाएंगे, पाँच मिनिट हो गए है, चिकन को चिक करेंगे, माशाला, चिकन तूड गई है, आसानी से, यानिकी चिकन गल गई है, तो फ्लेम को हाई करके बनाने के लिए पहले हम दो टेबल स्पून लेंगे एक बोक में ऐल में एक टेबल स्पून से ज्यादा चौप किया वह लसन डाल देंगे लसन का फ्लेवर इसमें अच्छा आता है थोड़ ज्यादा इस्तमाल करें फ्लेम को हमने लो रखा है बस आदी मिनिट हमने पकाया थो क्योंकि सॉस में नमक है सोया सॉस में तो वह हिसाब से नमक को टेस्ट करके आड़ करें थोड़ा सफिद मिर्च का पाउडर भी डालेंगे हाफ टी स्कून के असपास काली मिर्च भी इस्तमाल की जा सकती है अगर अगर अविलिबल नहीं है लो फ्लेम पर एक मिनिट तक इ अगर आप ग्रीवी करना चाहते हैं तो आप कॉन फ्लार स्लरी को बढ़ा सकते हैं यानि कॉन फ्लार थोड़ा दाल दे एक्स्ट्रा और पानी थोड़ा एक्स्ट्रा तो अच्छी ग्रीवी बन जाएगी इस तरह चलाते रहेंगे और दो से तीन मिनिट पकाएंगे ताकि कॉन फ्लार का कच्छापन भी खतम हो जाए और यह अच्छा सा गाड़ा हो जाए जैसा हमें चाहिए वैसा अच्छे से हमारा सॉस पक गया है आप देख सकते हैं इसकी कांसिस्टेंसी बस यह ऐसा होना चाहिए फिर हम इसमें चिकन इसमें डाल देंगे साथ में जो भी सौसेज हैं। ओईल है वो भी डाल देंगे थोड़े हरी प्यास के पत्ते भी डालेंगे और मेडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से टॉस कर लेंगे। हम इसे आज फ्राइड राइस के साथ खाने वाले हैं, वैसे आप इसे इसी तरह खा सकते हैं, बगएर राइस के, बगएर नूदल्स के, चाहे तो पराठे से भी खा सकते हैं, तंदूरी रोटी से, उससे भी ये अच्छा लगता है, तो हमने सारी चीजों को मिला दिया, इस इसमें आप देख सकते हैं, बिल्कुल हलकी हलकी सी ग्रेवी है, जो थोड़ी देर में ही ड्राइ हो जाएगी, तो बस चिकन डालने के बाद, फ्लेम को हमने मीडियम टू हाई करके, दो मिनिट इस तरह पकाना है, फिर फ्लेम को बन कर देना है, हमारा हनी सेसमे चिकन रेड दो पेख सकते हैं. झाल झाल झाल